कहा जाता है कि पैसे पेड़ पर नहीं उपते पर सच तो ये है कि modern banking system इतना तीजी से पैसे create कर रहा है जितने तीजी से पेड़ तो कभी कर भी नहीं पाएंगे most लोगों को ज़रा भी idea नहीं है कि आज currency कैसे create की जा रही है कुछ लोगों ने तो पिछले एपिसोड की वीडियो में बहुत confidence से comment किया और कहा कि एक country उतने ही पैसे create कर सकती है जितना उसके पास सोना होगा जो कि बिल्कुल सच नहीं है gold-backed currencies पहले चला करती थी पर वो system को change हुए बहुत time हो चुका है आज हर जगा बस fiat currencies चल रही है और उससे भी बड़ी बात यह है कि fraud होना start ही तब से हुआ जबसे gold-backed currencies बनना start हुई थी जैसे कि मैंने पिछले एपिसोड में भी आपको पैसो की history बता के explain किया सो अब इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आज की time पे currencies कैसे create की जा रही है और उसके साथ ही मैं बताऊंगा आपको human history के सबसे बड़े fraud के बारे में जो हम सब के साथ किया जा रहा है बस कुछ countries को छोड़के आज दुनिया की हर country में currencies almost सेम तरीके से बनाई जा रही है लेकिन क्योंकि world की maximum currency dollar है इसलिए मैं आपको अमेरिका का example देके ये scam समझाऊंगा और एक बात याद रखो ये system जानबुष के complicated बनाया गया है ताके हमें वो easily समझना आ है इसलिए अगर आपको ये समझने problem हो तो फिकर मत करना मुझे भी इसे समझने काफी time लग गया था मैं आपको ये system को 6 parts में divide करके समझाऊंगा तो अगर आपको कहीं भी समझने problem हो तो आप उस part को आपस देख लेना नाव लेट्स बिगिन पार्ट नमबर वन ये सब स्टार्ट होता है election के टाइम से जब एक politician बड़े बड़े without logic वादे करता है पैसो को लेकर कि मैं आपके लिए ये free कर दूंगा वो कर दूंगा जिसे सुनकर लोग खूश हो जाते हैं और उसे जिता भी देते हैं लेकिन क्योंकि दुनिया में कोई भी चीज फ्री में नहीं होती सो जीतने के बाद government को भी पैसो की ज़रूरत पड़ती है अपने वादो और खर्चो को पूरा करने के लिए इसलिए वो लोग vote करते हैं कि वो country के income से ज़ाधा spend करेंगे जिसे deficit spending बोलते है और फिर ये एक्स्ट्रा खर्चे करने के लिए country की जो treasury होती है वो उधार लेती है bank से एक bond issue करके अब ये bond क्या होता है? bond और कुछ नहीं बस एक glorified I.O.U होता है मतलब simple words में बोलू तो वो बस एक paper होता है जिसपे लिखा होता है कि आप मुझे एक अरब डॉलर उधार दो और मैं आपको ये पैसे 10 साल में लोटा दूँगा वो भी interest के साथ और ये bond ही होते हैं हमारे देश के करजे जिसे national debt बोलते है सो अब आता है एक interesting सवाल ये उधार आखिर कौन चुकाता है इसका answer है हम सब ये उधार हमारे parents हम और हमारे आनिवाली PD चुकाएगी इस national debt को tax भरके जब government bonds बनाती है तो आप ये बुल सकते हो कि वो हमारे आज को थोड़ा सा अच्छा करने के लिए हमारे future को खराब कर रही होती है गवर्मेंट को उधार मिलने का procedure कुछ ऐसा होता है कि पहले treasury bond बनाती है फिर उस bond को वो निलामी में रखती है जहां दुनिया की सबसे बड़ी-बड़ी banks आती है और फिर बोली लगा के कोई एक bank वो bond खरीद लेती है treasury को पैसे दे के banks वालों को पता होता है कि ये बहुत profit का सौधा है इसलिए वो ये bond खुशी-खुशी ले लेते है जिसके बाद वो bank federal reserve के पास जाती है जो उस bond को bank से खरीदने के लिए एक बड़ा सा check बनाती है और उसे bank को दे देती है जिसे bank को profit मिल जाता है यहाँ अगिन ये checks और कुछ नहीं बस IOU होते है अब एक और important बात जो ध्यान देने वाली है वो ये है कि actual में federal reserve के पास कोई पैसे नहीं होते in fact उनकी account में हमेशा zero balance होता है लेकिन जब वो check बनाते हैं तब पैसे भी अपने आप बन जाते हैं और system में आ जाते हैं मतलब जब federal reserve check लिखती है तो वो बस लिख के पैसे को create कर देती है किसी magic trick के तरह जिसके बाद वो check bank को मिलता है और फिर वो पैसे भी print होके bank के पास आ जाते हैं अब banks ये पैसे लेकर फिर दूसरे नए bonds खरिती है government से और ये cycle repeat होता जाता है बार बार यहाँ actual में treasury और federal reserve एक दूसरे से deal करते रहते हैं banks को middleman बना के जिसे हर step पे commission मिलता रहता है जिससे वो तो अमीर होते जाते हैं लेकिन दूसरी तरफ देश और normal इंसान गरीब होता जाता है national debt की वज़ा से एक और बात यही वो process है जहां से सारी paper currencies बनके market में आती है government इसे base money बोलती है पर actual में वो बस currencies है जैसे कि मैंने पिछले episode में भी बताया है कि currency और money में बहुत difference होता है part 3 government spends these numbers bank से पैसे मिलने के बाद treasury वो पैसे government को देती है जो से deficit spending पे खर्च करते हैं जैसे कि public work, programs और wars के लिए जहां से फिर वो पैसे जाते हैं government employees, contractor और soldiers के पास जो अपने वो पैसे फिर again किसी bank में deposit करा देते हैं अब एक और important बात जिसे सुनके शायद आपको शौक लगे जब आप bank में पैसे डालते हो तब आप bank को वो पैसे एकदम safe रखने के लिए नहीं देते हो बल्कि actual में आप उन्हें वो पैसे उधार देते हो जिसे legally वो उस पैसों से बहुत सी चीजे कर सकती है जैसे कि उसे stocks में gamble कर सकती है या किसी दूसरे इंसान को उधार दे सकती है जिन पे उन्हें profit भी मिलेगा एकसिक्टर पार्ट फोर बैंक्स multiply the money ये एक बहुत important पार्ट है इसलिए से ज़रा गौर से समझना आज ओलमोस्त सारे बैंक्स fractional reserve banking के principle पे काम करते है मतलब अगर मैं 10% reserve ratio के example से समझाओ तो जब आप अपने 100 dollar bank में डालते हो तब bank legally उसमें से 10% के हिसाब से अपने पास बस 10 dollar तक जमा रख सकती है और बाकी बचे 90 dollar वो दूसरे किसी भी इंसान को loan पे उधार दे सकती है बीना आपको बताए यहां bank बस अपने पास 10 dollar रखता है कि कहीं इनकेस आपको उसकी जरूरत पढ़े तो आपको दे दे जिन पैसों को वो लोग world cash बोलते हैं अच्छा अब अगर आपके 90 dollar bank गायब कर देती है तो फिर आपको कैसे बराबर 100 dollar आपके account में दिखते रहते हैं ऐसा होता है क्योंकि bank उस 90 dollar का I.O.U. बना के अपने पास रख देती है जिसे फिर से easy words में बोलू तो वो और कुछ नहीं बस numbers होते हैं जो bank अपने computer में type करके save रखती है और भले से ये actual में paper currency नहीं होती पर फिर भी ये एक तरह से currency ही बन जाती है जिसकी वज़ा से अब दुनिया में 100 के बजाए 190 dollar आ जाते हैं existence में 100 आपके और 90 जो उन्होंने किसी दूसरे इंसान को उधार दे दिया है जो थे तो आपके ही पैसे लेकिन आप bank के भी हो गए है ये करके bank बैठे बैठे 90 dollar का फाइदा कर लेती है और उस पे जो interest मिलेगा वो अलग और इतना ही नहीं आगे और भी बहुत कुछ होता है जैसे के अब loan लेने वाला इंसान loan लेने के बाद क्या करता है वो usually घर, गाड़ी या ऐसा कुछ चीज़े खरीता है राइट? So इस example के हिसाब से बताओ तो अब वो 90 dollar किसी दूसरे इंसान के पास आ जाते हैं जो वो आपस क्या करता है? उसे किसी bank में जमा कराता है जिन पैसों में से फिर bank 10% बस अपने पास रखती है और 90% दूसरों को उधार दे देती है जिसकी वज़ा से अब total 270 dollar create हो जाते है और ये चीज रिपीट होती जाती है जिसका end result ये होता है कि आपके ओ 100 dollar के deposit की वज़ा से total 1000 dollar तक का bank credit दुनिया में आ जाता है और ये मैं आपको बस 10% के हिसाब से बता रहा हूँ जबकि हर bank का अलग ratio होता है कुछ 5% और कुछ तो 0% result ratio पे काम करके और भी बहुत ज़ादा currencies पैदा करती जाती है यही वो जगा है जहांसे country की maximum currency बनके existence में आती है इनफेक्ट 92 से 96% currencies इस system की वज़ा से बनी हुई currencies होती है जो banks बस type करके बना देती है अब अगर आप लोगों को लग रहा है कि क्या फ़र्क पड़ता है इस चीज से मेरे पैसे तो account में रखे ही है जो मैं जब चाहें निकाल लेता हूँ तो आपको बता दू कि सबसे पहली बात इस चीज की वज़ा से country में currency की supply बढ़ती जाती है जिससे आपके उस पैसे की value जो आप मेहनत करके कमाते हो वो कम होती जाती है और चीजें महेंगी होती जाती है क्यूंकि currency का लगातार बढ़ते रहना ही inflation का main reason है जो अगिन मैंने पहले episode में बताया है और एक और बात हमें लगता है bank में हमारे पैसे safe है जिसे हम जब चाहे जाके निकाल सकते हैं और उसे use कर सकते हैं बट ये एकदम सच नहीं है अगर हम सब जन या बस 20-30% लोग भी एक साथ पैसे निकालने जाएंगे तो bank हमें हमारे पूरे पैसे वापिस नहीं कर पाएगा क्योंकि उनके पास हमारे सारे पैसे रखे ही नहीं होते fractional reserve के system की वज़ा से यही है हमारा पूरा monetary system जो और कुछ नहीं बस एक बड़ा सा scam है जहां पैसे बस check पे लिखके बना दिये जाते हैं आयो यू के medium से या फिर maximum तो बस computer पे type करके system जो और कुछ नहीं बस supply of numbers है कुछ print किये गए और जादे तर बस type किये गए step 5 our numbers are text अब अगर आपको लगता है कि यही सबसे खराब चीज़े हैं जो हमारे साथ हो रही है तो फिर आप और stupid बनने के लिए तयार हो जाओ क्योंकि हम उन में से कुछ numbers के लिए काम करते हैं दिन रात एक करके खुन पसीना बहा के हम ही है जो actual में उन numbers को valuable बना देते हैं फिर उन्हें जमा करते हैं मेहनत से ताकि government उसका एक बड़ा सा हिस्सा लेके अपने उधार उतार सके इंट्रस्ट के साथ जो उन्होंने bank से लिए होते हैं क्योंकि हमारे ज़ादे दर tax से school, road ये development के लिए यूज नहीं होते बलकि वो उन उधार को खतम करने के लिए यूज किये जाते हैं आप ही सुचो हम सारे लोग अपनी पूरी lifetime में कितने अलग-अलग tax भरते हैं जिन में से mostly सारे पैसे उनके पास चले जाते हैं जो इस system के मालिक है और ये भी एक बड़ा secret है कि इस system के मालिक कौन लोग है जो मैं आपको आगे बताऊंगा USA की जो founding fathers थे उनको central banking और fiat currencies से होने वाले खतरे के बारे में अच्छे से पता था इसलिए वो लोग ने इस से लड़ाई की और future में दूसरों को इस खतरे से बचाने के लिए उन्होंने constitution में लिख भी दिया कि बस gold और silver ही real money बन सकते हैं बस इसलिए क्योंके लोग उने जितना चाहे उतना चाप नहीं सकते पर time के साथ किसी ने भी इस बात पर ध्यान नहीं रखा और हम सब वापस इस system में फस गए हैं आज का system बस unconstitutional ही नहीं बलकि एक बड़ी चोरी है जो हमसे हमारी prosperity और liberty चुरा रही है हमारी purchasing power कम करती जा रही है inflation की वज़ा से जो और कुछ नहीं बस इस system का result है ये system उनके लिए ही फायदे मन्द है जो ये currencies create कर रहा है और जिनके हाट में सबसे पहले currencies आती है क्योंकि वो सबसे पहले उस currencies को use कर सकते हैं economy पे उसका effect बढ़ने से पहले सो अब आता है एक और secret federal reserve actual में federal नहीं है मतलब वो government controlled नहीं है बलके वो तो एक private corporation है जिन में stockholders है जो से own करते हैं और जिने 6% का dividend हमेशा मिलता रहता है बट ये owners exactly कौन है ये एक बहुत closed secret रखा गया है पर author कहते हैं कि वो owners उन बड़े banks वाले लोगों में से ही है जिने इस system के हर step पे profit होता रहता है क्योंकि ये system इतना complex है इसलिए हम इसे short में वापस recap करेंगे सबसे पहले part 1 में governments bond create करती है उधार लेने के लिए हम normal लोगों को दाओ पे लगा के जो इस depth को काम करके टेक्स भर के खतम करेंगे future में part 2 banks इन bond को treasury से खरीद कर federal reserve को बेज देती है profit के साथ जो के probably वो लोग खुद ही own करते है फिर federal reserve जिनके account में हमेशा zero balance होता है वो अपनी checkbook खुलते हैं जिसमें वो जितना amount देना उतना लिग के banks को दे देते हैं जिसके बाद currencies existence में आ जाती है फिर ये process repeat होता रहता है जिसकी वज़ा से federal reserve के पास bonds जमा होते रहते है और treasury में currencies जो और कुछ नहीं बस numbers है समझो फिर treasury इन currencies को अलग-अलग government branch में देती है और फिर आता है part 3 government उन bank से लिए हुए उधार को खर्च करती है अपने किये गए वादो programs और wars के लिए जहां से फिर government employee और contractor लोग को पैसे मिलते हैं जिसे वो फिर अपने-पने banks में जमा कर देते हैं फिर आता है part 4 banks fractional reserve के base पे उनके थोड़े से पैसे अपने पास रखती है और maximum पैसे वो दूसरों को उधार दे देती है बिना बताए जिन पे वो interest भी कमाती है और new currencies भी पैदा करती रहती है बस numbers को computer में type करके और यही वो जगा है जहां से 92 से 96% currencies दुनिया में आती है और inflation बढ़ाती रहती है part 5 हम सब normal लोग इन तेजी से expand होते हुए numbers में से कुछ numbers पाने के लिए मेहनत करते हैं अपनी जान लगा के और उन पे tax भी भरते हैं जो treasury के पास जाता है और वो उन्हें federal reserve को pay करती है interest के साथ उसी federal reserve को जिसने वो पैसे बस एक paper पे लिखके बना दिये थे part 6 secret owners पैसे कमाते हैं हर step में world की सबसे बड़ी बड़ी banks federal reserve को own करती है वो banks पैसे कमाती है national debt बेच के interest के पैसे जो federal reserve अपने reserve में रखी होती है और 6% dividend जो उन्हें fed को own करने के लिए मिलते रहते हैं ये एक evil system है जो wealth को working class logo से चुराता है और government और secret owners को देता है ये ही system आज economy को खराब कर रहा है और ये सब possible हो पा रहा है क्योंकि अब हम real money use नहीं करते और सबसे worst बात ये है कि इस चीज़ ने हमें slave बना के रख दिया है जो महनत करता है, new चीज़े बनाता है world को अच्छे से चलाता है उन कुछ logo के लिए जो दुनिया के राजा बनके बैटे है अब ये सब सुनने में बहुत बुरा है पर अभी भी बहुत hope बाकी है क्योंकि इस system का सबसे बड़ा strong point है लोगों का ignorance और उनके चीज़े को समझने की कोशिश ना करना इसलिए आप अभी बहुत importance रखते हो ये आपकी responsibility है कि अब आप इस knowledge को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेर करें क्योंकि informed public जो इस system को अच्छे से समझती है वो इस situation को better बनाने के लिए अच्छे solutions भी ढून सकती है पर जब तक उनको कुछ पता ही नहीं होगा तब तक हम इस बारे में कुछ भी नहीं कर पाएंगे ये बाते मैंने आपको Mike Meloni की book और उनके videos से inspired होके बनाई है